Hello everyone, this is Avi Jain. Welcome to our YouTube channel Saraswati Vidya Pathshala. Friends, आज हम आपको भारत की लोक चित्रकला उनके बारे में बताएंगे। ठीक है, तो अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। किसी भी क्षेत्र या स्थान की जातियों व जनजातियों में पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही पारंपरिक कलाओं को लोक कला कहते हैं। ठीक है, जो हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी कला चली आ रही है, ठीक है, उसको ही क्या कहा है, लोक कला कहा है। तो भारत जैसे देश में विभिन्न प्रांतों में विभिन्न रूपों में लोक कला देखी जा सकती है। अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग रूपों में और उनके अलग-अलग नाम होते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट है मधुबनी चित्रकला, जिसको मधुबनी या मिथिला चित्रकला भी हम कहते हैं। ठीक है, तो इसके बारे में देखते हैं कि यह चित्रकला जो है वो मिथिला पेंटिंग के नाम से भी जानी जाती है। इसको हम मिथिला पेंटिंग भी बोलते हैं। और यह नेपाल के मिथिला राज्य में, नेपाल के तो मिथिला राज्य में और भारत के बिहार राज्य में बहुत ही प्रसिद्ध है। ठीक, और यह पेंटिंग मिट्टी और गाय के गोबर से बनाई जाती है। तो मधुबनी जिले के जितवारपुर गांव इस लोक चित्रकला का मुख्य केंद्र है। तो शुरुआती दौर में यह चित्रकला रंगोली के रूप में विकसित हुई थी, फिर बाद में यह कला धीरे-धीरे कपड़ों पे, दीवारों पे और कागज़ पर उतर आई थी। ठीक है, तो जो मिथिला की औरतें हैं, औरतें उनके द्वारा ये शुरू की गई थी और इसको घरेलू चित्रकला को पुरुषों ने भी अपना लिया था। ठीक है, तो शुरू किसके द्वारा की गई थी, औरतों के द्वारा की गई थी, लेकिन घरेलू रूप से इस चित्रकला को पुरुषों ने भी इसको अपना लिया। इस चित्रकला में खास तौर पर कुल देवता का भी चित्रण होता है और हिंदू देवी देवताओं की तस्वीर, प्राकृतिक नज़ारे, प्राकृतिक नज़ारों में जैसे कि सूर्य, चंद्रमा, धार्मिक पेड़ पौधे, धार्मिकता से रिलेटेड पेड़ पौधे, धार्मिक पेड़ पौधे जैसे तुलसी है, ठीक, और विवाह के दृश्य देखने को मिलेंगे। तो जो मधुबनी पेंटिंग होती है वो दो तरह की होती है, एक तो भित्ति चित्र और एक अरिपन या फिर ऐसे घर की तीन खास जगहों पर बनाने की परंपरा है, जैसे कि पूजा स्थान पर, कोहबर कक्ष मतलब विवाहितों के कमरे में, या शादी या किसी खास उत्सव, उत्सव पर घर की बाहरी दीवारों पर तो पेंटिंग ये मधुबनी पेंटिंग बनाई जाती है। ठीक है, तो मधुबनी पेंटिंग में जिन देवी देवताओं का चित्रण किया जाता है वे कौन-कौन से हैं? वे हैं माँ दुर्गा, काली, सीता, राम सीता के, राधा कृष्ण, शिव पार्वती, गौरी गणेश और विष्णु के दस अवतार इत्यादि। तो इन तस्वीरों के अलावा कई प्राकृतिक और रम्य नज़ारों की भी चित्रण की जाती है, जैसे कि मछली वगैरह इस प्रकार से, ठीक है। और महासुंदरी देवी मधुबनी चित्रकला की प्रसिद्ध कलाकार है। कौन? महासुंदरी देवी, ठीक है, मधुबनी चित्रकला की प्रसिद्ध कलाकार है। ये मैं हाईलाइट करना भूल गई। सामान्य रूप से इस चित्रकला में हिंदू धर्म के देवी देवताओं के कृष्ण, राम, शिव, दुर्गा, लक्ष्मी, सरस्वती, चांद, सूर्य, तुलसी के चित्र बनाए जाते हैं। और इस पेंटिंग में कोई भी खाली जगह नहीं छोड़ी जाती। सभी सभी खाली जगहों में फूलों, जानवरों, पक्षियों, ज्यामितीय आकृतियों से उसको भर दिया जाता है, ठीक है। और इसमें कलर के लिए प्राकृतिक स्रोतों का यूज़ किया जाता है, चारकोल का, हल्दी, केले की पत्तियाँ, नींबू, चावल के आटे, पलाश के फूलों, इनका मतलब प्रयोग इसमें किया जाता है। तो प्राकृतिक स्रोत का इसमें कलर करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, प्राकृतिक स्रोतों का, ठीक। आगे देखते हैं पट चित्रकला। पट पट का अर्थ होता है कपड़ा और यह उड़ीसा की पारंपरिक कला है। इस चित्रकला में सुभद्रा, बलराम, भगवान जगन्नाथ और दशावतार और कृष्ण के जीवन से संबंधित दृश्यों को दर्शाया जाता है। नेक्स्ट आते हैं पिथौरा चित्रकला पर। तो जो पिथौरा चित्रकला है यह गुजरात के राठवास और भील जनजाति के लोगों का पारंपरिक चित्रकला है और यह कला रूप के बजाय अनुष्ठान से अधिक है, ठीक है। कहाँ की है ये? गुजरात के राठवास और भील जनजाति, ठीक, गुजराती। कलमकारी चित्रकला। कलमकारी का शाब्दिक अर्थ होता है कि कलम से बनाए गए चित्र। यह भारत की प्रमुख लोक कलाओं में से एक है। कलमकारी एक हस्तकला का प्रकार है, मतलब हाथों से होती है तो हस्तकला का एक प्रकार है, जिसमें हाथ से सूती कपड़े पर क्या होता है कि जिसमें हाथ से सूती कपड़े पर रंगीन ब्लॉक से छाप बनाई जाती है। और कलमकारी शब्द का प्रयोग कला एवं निर्मित कपड़े दोनों के लिए किया जाता है। मुख्य रूप से यह कला भारत के आंध्र प्रदेश राज्य के कृष्णा जिले के मछलीपट्टनम एवं ईरान में प्रचलित है, ठीक है। तो कलमकारी का प्रयोग कैनवास पर चित्र बनाने और सिल्क के कपड़ों पर पेंटिंग्स बनाने के लिए किया जाता है। मुख्य रूप से यह कला भारत एवं ईरान में प्रचलित है। कहाँ पर? भारत में और ईरान में। भारत में आंध्र प्रदेश राज्य में, ठीक है, आंध्र प्रदेश राज्य के कृष्णा जिले के मछलीपट्टनम में। और कलमकारी चित्रकला की जड़ें उन कहानियों में है जो संगीतकार और चित्रकार एक गांव से दूसरे गांव में घूम घूम कर हिंदू पौराणिक कहानियों को कहते थे और उन्हें कैनवास पर चित्र के रूप में आकार देते थे। तो कैनवास के लिए सबसे पहले क्या होता था, कपड़े को दूध में भिगोकर धूप में सूखने के लिए रखा जाता था और उसके बाद उस पर क्या करते थे, लाल, काली, भूरी, बैंगनी रंग की बॉर्डर बनाई जाती थी, ठीक है। उसके बाद उसे नीले तथा जामुनी रंग से उस पर कलर चढ़ाया जाता था, ठीक है। किस पर? कैनवास।
ठीक। और नीले रंग को छोड़कर बाकी कपड़ों को मोम से कवर कर दिया जाता था, जैसे बाटिक में हम यूज़ करते हैं मोम का, ठीक। और इसके बाद इस पर हाथ से चित्र बनाए जाते थे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए कलाकार किसका यूज़ करता था? बाँस या खजूर की लकड़ी के ब्रश का या पेन का इस्तेमाल करते हैं। तो कलमकारी को कला के रूप में स्थान हैदराबाद राज्य में गोलकोंडा सल्तनत में प्राप्त हुआ और मुगलों के शासनकाल में इसे ज़्यादा फलने फूलने का मौका मिला, ठीक है। तो मुगलों ने ही इसके कलाकारों को कलमकार नाम दिया। मुगलों ने ही इसको क्या नाम दिया? कलमकार नाम दिया और इस चित्रकला कारी को कलमकारी कहा। ये हाईलाइट करना मैं भूल गई हूँ, ठीक है। तो ये भी ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट लाइन है। मुगलों ने ही इस कला को कलमकार नाम दिया और इस चित्रकारी को कलमकारी कहा है, ठीक है। मोस्ट इम्पोर्टेंट लाइन है। तो इस चित्रकारी में रामायण, महाभारत की कहानियों के साथ ही अब भगवान गौतम बुद्ध के जीवन और उनके समय के चित्र भी ज़्यादातर बनाए जाते हैं। और यह चित्रकारी आंध्र प्रदेश के कई परिवारों द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक बनाई जा रही है और उनकी आय का प्रमुख स्रोत भी, प्रमुख साधन भी यही है। अब आते हैं कालीघाट चित्रकला पर। तो इस चित्रकला का जो उद्गम है लगभग 19वीं सदी में कोलकाता के कालीघाट मंदिर में हुआ, ऐसा माना जाता है। और इस चित्रकला में मुख्यतः हिंदू देवी देवताओं का तथा उस समय जो पारंपरिक कोई दिनतियाँ थी उनके पात्रों के विशेष चित्रण विशेषता इसमें देखने को मिलते हैं। तो प्राचीन समय में इस कला के जो चित्रकार विभिन्न देवी देवताओं का चित्रण इस कला द्वारा लोगों को पट में पटचित्र में गा गा कर सुनाया करते थे, ठीक है। तो क्या था कि प्राचीन समय में जो इस कला के चित्रकार हैं वो जो विभिन्न देवी देवता हैं उनको इस कला के द्वारा लोगों को पटचित्र में पटचित्र बनाते थे, उसमें गा गा कर सुनाया करते थे, ठीक है। तो इस चित्र, इस शैली की चित्रकला में चित्रकार लंबे लंबे कागज़ों में, बड़े बड़े कागज़ लंबे लंबे होते थे वे, उसमें रामायण, महाभारत व अन्य कोई दिनों पर आधारित दृश्यों का चित्रण करते हैं और गाकर उस चित्रण का व्याख्यान भी करते हैं। तो ये कालीघाट चित्रकला का था। अब आते हैं पट चित्रकला, जिसको फर्श चित्रकला भी कहते हैं। तो ये भारत की सबसे प्राचीन सांस्कृतिक परंपरा और लोक कला है। तो अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग नाम से जानी जाती है। इसे सामान्यतः त्योहार, व्रत, पूजा, उत्सव, विवाह आदि शुभ अवसरों पर सूखे और प्राकृतिक रंगों से बनाया जाता है। तो उत्तर प्रदेश में चाकपूर्ण, उत्तराखंड में एपन, राजस्थान में मंडाना, आंध्र प्रदेश में मुगलू, बिहार में अरिप्पाना, महाराष्ट्र में रंगोली, पश्चिमी बंगाल में अल्पना, गुजरात में अथिया, साथिया और कर्नाटक में रंगवाली, तमिलनाडु में कोलम, हिमाचल प्रदेश में अरोप और केरल में कलमाजट्टू आदि विभिन्न नामों से इनको जाना जाता है। एग्जाम में इनमें से क्वेश्चंस बहुत से बनते हैं।
वारली चित्रकला वारली चित्रकला जो है, इसका संबंध महाराष्ट्र के जनजातीय प्रदेश में रहने वाले एक छोटे से जनजातीय वर्ग से है और ये अलंकृत चित्र गोंड तथा कोल जैसे जनजातीय घरों और पूजा घरों के फर्शों और दीवारों पर बनाए जाते हैं। तो वृक्ष, पक्षी, नर, नारी मिलकर वर्ली चित्र को पूर्णता प्रदान करती हैं। मतलब वृक्ष से, पक्षी से, नर, नारी ये सब मिलकर क्या एक पूरा वारली चित्र बना देते हैं। तो ये चित्र शुभ अवसरों पर आदिवासी महिलाओं द्वारा दिनचर्या के एक हिस्से के रूप में बनाए जाते हैं। और इन चित्रों की विषय वस्तु मुख्यतः धार्मिक ही होती है और ये साधारण और स्थानीय वस्तुओं का प्रयोग करके बनाए जाते हैं, जैसे कि चावल की लेही तथा स्थानीय सब्जियों का गोंद। और इनका उपयोग एक अलग रंग की पृष्ठभूमि पर वर्गाकार, त्रिभुजाकार तथा वृत्ताकार आदि रेखा गणितीय आकृतियों के माध्यम से ही किया जाता है। तो पशु पक्षी तथा लोगों का दैनिक जीवन भी चित्रों की विषय वस्तु का आंशिक रूप होता है। श्रृंखला के रूप में अन्य विषय जोड़ जोड़ कर उसमें चित्रों का विस्तार कर दिया जाता है। तो ये है वारली। तो वारली जीवन शैली की झांकी जो है सरल आकृतियों से में खूबसूरत रूप से प्रस्तुत की जाती है और आदिवासी कला के प्रकारों से विभिन्न भिन्न भिन्न वारली चित्रकला में धार्मिक छवियों का भी देख परिचय नहीं दिया जाता, जो इस तरह से चित्र अधिक धर्मनिरपेक्ष रूप की प्रस्तुति करते हैं। मतलब इसमें धार्मिक छवियों का ज़्यादा वो यूज़ नहीं किया जाता कि जिससे धर्मनिरपेक्षता को, धर्मनिरपेक्षता आ जाए, ठीक है। थांका चित्रकला ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में पूछ ली जाती है। तो जो थापा थांका चित्रकला है, थांका चित्रकला जो है वो भगवान बुद्ध के जीवन से संबंधित है, उनकी शिक्षाओं पर आधारित है और इसलिए इसको थंका चित्रकला कहते हैं। तो यह चित्रकला जो है भारतीय, नेपाली और तिब्बती संस्कृति के अनुकाम मिसाल है और इस माध्यम से तिब्बती धर्म, संस्कृति एवं दार्शनिक मूल्यों को इसमें अभिव्यक्त किया जाता है और जो इसका निर्माण है सूती वस्त्र के धुले हुए काटलकार पर किया जाता है, ठीक है। इस चित्रकला को आध्यात्मिक चित्रकला भी कह सकते हैं और इस चित्रकला का विषय जो है धार्मिक आध्यात्मिक ही होता है, क्योंकि भगवान बुद्ध के जीवन से उनकी शिक्षाओं से रिलेटेड है, इसलिए इसे बौद्ध चित्रकला भी हम कह सकते हैं और इसलिए धार्मिक आध्यात्मिक इसका विषय रहा है। गोंड चित्रकला की बात करते हैं तो गोंड चित्रकला मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के गोंड जनजातीय लोगों के द्वारा बनाई जाने वाली प्रसिद्ध चित्रकला है गोंड चित्रकला। तो पहले गोंड पहले गोंड जनजाति के लोग पारंपरिक रूप से अपने घरों की दीवारों को त्योहारों, घर की दीवारों को त्योहारों जैसे कि करवा चौथ है, दिवाली है, अष्टमी है, नागपंचमी है, तो आदि के समय अलग अलग तरह के पेड़ पौधे भगवान की तस्वीरों को चित्र के रूप में सजाते थे। तो इस तरह गोंड चित्रकला में त्योहारों और धर्म रीति रिवाजों की झलक और प्रकृति के साथ लोगों के प्यार की झलक भी इसमें दिखाई देती है। तो इसके लिए प्राकृतिक रंग, चित्रकला, रंगीन मिट्टी, पौधों के रस, पत्तियों और गाय के गोबर से बनाए जाते हैं और इस चित्रकला में पूरा चित्र छोटे छोटे बिंदुओं और रेखाओं से बनाया जाता है, डॉट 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 डॉट, ठीक है। इसके माध्यम से इसको पूरा रेखा चित्र इसमें बनाया जाता है चित्र।
फड़ चित्रकला, जो फड़ चित्रकला है वो राजस्थान की एक बहुत ही प्रसिद्ध चित्रकला है, जिसमें पारंपरिक रूप से कपड़े के एक टुकड़े को कैनवास के रूप में उपयोग किया जाता है। ठीक है, किसे पारंपरिक रूप से कपड़े के एक टुकड़े को किसके रूप में प्रयोग किया जाता है? कैनवास के रूप में प्रयोग किया जाता है, जिसको हम फड़ बोलते हैं। इसमें ज़्यादातर पाबूजी और देवी नारायण को चित्रित किया गया है, देव नारायण को। ठीक है, किस किस के चित्र बने हैं? पाबूजी और ज़्यादातर बाबूजी और देवनारायण के चित्र ज़्यादा बने हैं। तो पाबूजी का जो फड़ चित्र है वो सामान्यतः पंद्रह फीट लंबी और देवनारायण का चित्र फड़ फड़ चित्र तीस फीट लंबी होती है। ठीक है, पाबूजी फड़ चित्र जो होते हैं वो पंद्रह फीट लंबी और देवनारायण फड़ चित्र जो होते हैं वो तीस फीट लंबी हैं। तो पारंपरिक रूप से चित्रकला में सब्जियों के रंगों से चित्रकारी की जाती है। तो राजस्थान के भीलवाड़ा ज़िले का एक जोशी परिवार पिछली दो सदियों से इस चित्रकला को संजोए हुए है। तो सन 1960 ईस्वी में श्री लाल जोशी ने जोशी कला केंद्र की स्थापना की, जहां हर कोई इस कला को आसानी से सीख सके। ठीक है, तो इस चित्रकला में रामायण, महाभारत, गीत गोविंद, कुमार संभव और हनुमान चालीसा के चित्र दिखाई देते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा वीडियो लोक कला पर आधारित। इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में बन सकते हैं और एग्जाम में इसमें से पूछे भी गए हैं पहले। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you very much.